Hi guys welcome back to Astounding Engineers दोस्तों SSC JE से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स हैं, उसको मैं क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में। लाइक CPWD है डिपार्टमेंट उसमें डिग्री एलिजिबल है या नहीं है? फ़ोटो में आपको डेट्स प्रिंट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? एडवर्टीजमेंट में क्या मेंशन है? Once you submit the application उसके बाद आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते, निकालने में क्या डिफ़िकल्टी आ रही है, ये सारी चीज़ें के बारे में बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि CPWD में डिग्री एलिजिबल है कि नहीं है। तो मैं बता दूँ, यदि आप एडवर्टीजमेंट देखेंगे तो वहाँ पे एलिजिबल लिखा हुआ सिर्फ डिप्लोमा लिखा हुआ है, लेकिन जब हम प्रीवियस ईयर की बात करते हैं तो वहाँ पे आरटीआई फाइल किया हुआ था प्रीवियस ईयर में, तो उसमें आया था कि मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है that has to be diploma, यानी डिग्री वाले भी एलिजिबल हैं CPWD के लिए। ये आप गांठ बांध ले। बाकी नेक्स्ट क्वेरी है कि फ़ोटो में डेट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप जब फिल करेंगे फॉर्म तो उसमें आप देखेंगे कि उसमें जब फ़ोटो वाला ऑप्शन है उसके पहले एक ऑप्शन आता है कि whether the photo has been taken on और बिफोर और आफ्टर द ट्वेल्थ मई, ठीक है। यदि आप क्लिक करते हैं कि जो photo has been taken after twelfth May, तब आपको जो पॉपअप आ रहा है कि date should be clearly printed on the photograph, वो नहीं आएगा, ठीक है। फ़ोटो में आप डेट को डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, उसमें कहीं भी कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं होने वाला है, ठीक है। यदि आप फिल कर दिए हो फॉर्म उसमें बिना डेट का फ़ोटो का, तो कोई भी आ, मतलब डिफ़िकल्टी वाली बात नहीं है। यदि आप नहीं फिल किए हो तो to be on safer side आप फ़ोटो में डेट प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन सिंस एडवर्टीजमेंट में मेंशन नहीं है तो इससे कोई भी परेशानी नहीं होगा, ठीक है। अब बाकी आते हैं कि आप यदि आप फर्स्ट टाइम SSC JE का फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपको रजिस्ट्रेशन टाइम बहुत ही अच्छे तरीके से फॉर्म फिल करना है। रजिस्ट्रेशन में यदि आप कोई भी मिस्टेक करते हो तो हमेशा के लिए ये मिस्टेक रहेगा आपको। और क्योंकि एसएससी में यदि एक बार आप रजिस्ट्रेशन कर देते हो एसएससी के वेबसाइट में सेम फ़ोन नंबर या सेम ईमेल आईडी से, आप दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो एक डिफ़िकल्टी ये है, यदि आप एक बार गलती कर देते हो तो हमेशा से आपको ये गलती रहेगा। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यदि आप नेक्स्ट ईयर भी फॉर्म फिर फिल करोगे तो आपको रजिस्ट्रेशन फिर से करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो भी रजिस्टर्ड आपका जो नेम है, ईमेल आईडी है, फ़ोन है, उसी से रहेगा, दोबारा रजिस्ट्रेशन करना नहीं है, ठीक है। अगला जो डाउट है कि यदि आप एक बार फॉर्म फिल कर देते हो तो उसमें से आपको दो तीन चीज़ें आपको देखने को मिलेगा कि फॉर्म तो आप पेमेंट भी हो गया है, पेमेंट डन, बट यहाँ पे आपको साइड में देखने को मिलेगा कि कंटेंट नॉट वेरीफाइड, ठीक है। तो उसको उसको मतलब कुछ डरने की बात नहीं है। कंटेंट नॉट वेरीफाइड वेरीफाई करने का काम एसएससी का है, ठीक है। आपको वेरीफाई नहीं करना है। एसएससी जब वेरीफाई करती है उसके बाद वहाँ पे साइड में लिखा आता है कि ऑल वेरीफाइड, ठीक है।
एक ये हो गया। फिर आप यदि प्रिंट आउट नहीं ले पा रहे हो, यदि once you have submitted the application form and you are not able to take the print out, in that case आपको क्या करना है कि अभी छोड़ देना, अभी आ, मतलब साइट बहुत ज़्यादा साइट पे लोड होगा, तो अब बाद में यदि आप लॉगिन करते हो सेम लॉगिन आईडी से तो बाद में भी प्रिंट आउट निकाल सकते हो, ठीक है। तो guys I hope this will help you. और मैं कुछ इम्पोर्टेंट uh, जो भी डाउट्स है वो क्लियर करने की कोशिश किया हूँ, और SSC JE से रिलेटेड जो भी डाउट्स है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और मेरा टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे आप कोई भी डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। And finally thanks for watching.